आपका स्वागत है G.S.VISION में। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब जरूर करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें। हेलो दोस्तों, मैं हूं अरविंदर। मैं उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। वर्ल्ड मैपिंग हमने स्टार्ट किया था। NORTH AMERICA CONTINENT पर मेरा एक वीडियो आ चुका है। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा तो पहले उस वीडियो को देखे, बाद में इस वीडियो को पर आए। अ, सबसे पहले मैं आप सभी से माफ़ी माँगता हूं क्योंकि वीडियो थोड़ा लेट हो गया टेक्निकल कारणों से। और आज हम उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की physical geography पे चर्चा करेंगे। Physical geography में आज हम पढ़ेंगे जो उत्तरी अमेरिका में पहाड़ हैं, झीलें हैं, लेक्स, और साथ में हम पढ़ेंगे डेजर्ट्स यानी कि मरुस्थल। तो शुरुआत करें सबसे पहले पहाड़ यानी कि जो माउंटेन्स हैं। उत्तरी अमेरिका में अगर पहाड़ों की बात करेंगे, माउंटेन रेंजेस की, तो जो फेमस फेमस माउंटेन रेंज हैं और जो उनकी पीक हैं, मैं उन मैंने वो साइड में आपको दे रखी हैं। और इनकी लोकेशन कहाँ पर है मैं आपको लोकेशन बताऊंगा और ख़ास बात क्या है इनकी वो भी बताऊंगा। सबसे पहले अगर बात करें तो ये जो वाला जो पार्ट है ये वाला, ये इस यहाँ पर एक रेंज है ब्रुक्स रेंज उसको बोलते हैं, बड़ी फेमस रेंज है ब्रुक्स रेंज। और ब्रुक्स रेंज के बाद नीचे वाला जो पार्ट है ये वाला, यहाँ पर रेंज है अलास्का रेंज। तो ऊपर जो अलास्का वाले पार्ट में आपको दो फेमस रेंज मिल जाएंगी, पहली होगी ब्रुक्स रेंज और दूसरी होगी आपकी अलास्का रेंज। इसके नीचे आएंगे तो कनाडा में आपको एक रेंज मिलेगी कोस्ट रेंज, कोस्ट रेंज। और इसके बाद नीचे आएंगे तो आपको मिलेगी कस्काड रेंज, और थोड़ा और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा सीरिया नवादा पर्वत, सीरिया नवादा माउंटेन। <clears throat> तो हमने देखा ऊपर Brooks range, Alaska range, coast range, Cascade range और सीरिया नवादा। इनमें सबसे महत्वपूर्ण जो है वो है सीरिया नवादा। सीरिया नवादा दुनिया का सबसे बड़ा ब्लॉक पर्वत है, ब्लॉक माउंटेन। अब ब्लॉक पर्वत क्या होता है पहले उस बात को समझिए कि ब्लॉक माउंटेन क्या है। देखिए, माना कि ये क्रस्ट का पार्ट है यानी कि ये पृथ्वी का भाग है, तो पृथ्वी के अंदर जो कुछ आंतरिक बल, जो इंटीरियर फोर्स होते हैं, वो हमेशा काम करते हैं। कई बार होता है क्या कि इंटीरियर फोर्स मान लीजिए कि किसी क्रस्ट पर यूं लगा, तो जब इस तरीके से लगा तो क-, इसका दोनों पार्ट ऊपर उठ जाते हैं ये, तो और बीच वाला पार्ट नीचे रह जाता है। तो जो पार्ट ऊपर उठ गया उसे बोलते हैं ब्लॉक माउंटेन, जो पार्ट बीच में रह गया उसे बोलते हैं रिफ्ट वैली यानी कि भ्रंश घाटी बोलते हैं। तो ऐसे यानी कि जो पृथ्वी के आंतरिक बल की वजह से जो हलचल होती है उसकी वजह से जो पर्वत बनते हैं, तो जिसमें एक भाग ऊपर उठ जाता है और दूसरा भाग नीचे रह जाता है, उसे हम ब्लॉक माउंटेन यानी कि ब्लॉक पर्वत बोलते हैं। देखिए, जरूरी नहीं है कि ऐसा ही होना है। मान लीजिए कि क्रस्ट ये है और इस बार जोर बीचों बीच लग रहा है, तो होगा क्या कि इधर वाला पार्ट सेम है लेकिन ये वाला पार्ट ऊपर उठ गया और ये वाला पार्ट भी नीचे ही है, तो ये फिर से क्या बनेगा, ब्लॉक माउंटेन बनेगा। तो मतलब पृथ्वी की आंतरिक हलचल की वजह से कुछ पार्ट ऊपर उठ जाएगा जिसको हम ब्लॉक माउंटेन बोलेंगे, कुछ भाग नीचे रह जाएगा जिसे हम बोलते हैं रिफ्ट वैली। तो फिलहाल दुनिया का सबसे बड़ा जो ब्लॉक पर्वत है वो आपका है सीरिया नवादा, सबसे बड़ा ब्लॉक पर्वत है। पहली बात। दूसरी बात, यही ब्लॉक माउंटेन सीरिया नवादा के पास यहाँ पर ये जो पार्ट है, यहाँ पर एक फेमस जगह पड़ती है जिसका नाम है डेथ वैली, ये यानी कि मृत घाटी। याद रखिए डेड सी, एक डेड सी भी है, मृत सागर भी है। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि डेड सी यानी कि मृत सागर कहाँ पर है। अमेरिका में जो सीरिया नवादा में है वो है डेथ वैली। डेथ वैली, देखिए सिंपल क्वेश्चन पूछते हैं कि डेथ वैली किसका एग्जांपल है, यानी कि डेथ वैली कैसी वैली है, तो डेथ वैली रिफ्ट वैली है, भ्रंश घाटी है, क्योंकि जो ब्लॉक पर्वत होते हैं उनके पास जो घाटियां होती हैं वो भ्रंश घाटियां होती हैं। तो Death Valley is a rift valley यानी कि भ्रंश घाटी है। अमेरिका का सबसे गहरा बिंदु, डीपेस्ट पॉइंट है, और अमेरिका का सबसे गर्म बिंदु भी डेथ वैली है। किसी जमाने पर यह दुनिया का सबसे गर्म बिंदु भी रहा था। तो हमने अभी जो माउंटेन रेंजेस में पढ़ा, पढ़ा Brooks range, Alaska range, coast range, Cascade range, Sierra Nevada सबसे बड़ा ब्लॉक माउंटेन है। इन सब के अलावा ये जो आपको अमेरिका का वेस्टर्न पार्ट दिख रहा है, NORTH AMERICA CONTINENT का, ये यहाँ पर एक माउंटेन रेंज है सबसे बड़ी, उसका नाम है रॉकी, रॉकी माउंटेन रेंज। याद रखिए रॉकी एंडीज के बाद दुनिया की दूसरी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। दुनिया की सेकंड लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज जो है वो रॉकी है। मैं जानता हूं दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला हिमालय है, बट मैं लॉन्गेस्ट की बात कर रहा हूं, एंडीज के बाद रॉकी आता है। रॉकी माउंटेन रेंज जो है वो, अ, कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको, मुख्यतः इन तीन देशों में पड़ता है रॉकी। तो ये थी कुछ फेमस रेंज। देखिए फेमस रेंज होती हैं, रेंज पर जो सबसे ऊंचा भाग होता है उसे बोलते हैं माउंटेन पीक, यानी कि पर्वत चोटियां। तो कुछ फेमस पर्वत चोटियों की बात कर लें। अभी आपने यहाँ पर देखा था अलास्का रेंज, तो अलास्का रेंज में यहाँ पर एक पर्वत चोटी है mount McKinley. McKinley, mount McKinley, height लगभग इकसठ सौ मीटर है, 6194 मीटर। पूरे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी माउंट मैकिनले है, अलास्का रेंज में है। अगर सवाल पूछे कि NORTH AMERICA CONTINENT की हाईएस्ट पीक कौन सी है, तो माउंट मैकिनले कहाँ पर है? अलास्का रेंज में है। देखिए स्थानीय लोगों ने बहुत बार मांग की थी कि मैकिनले का नाम बदल के रख दो डेनाली। डेनाली की उन्होंने मांग की थी। डेनाली यहाँ के स्थानीय नेता थे। बराक ओबामा जब प्रेसिडेंट थे तब उन्होंने मैकिनले का नाम बदल के कर दिया माउंट डेनाली। उसके बाद दूसरी बात करेंगे तो यहाँ पर मिलेगा माउंट लोगन, ये कनाडा में इस वाले पार्ट में माउंट लोगन कनाडा की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, हाइट लगभग 6050 मीटर है। तो माउंट मैकिनले पूरे कॉन्टिनेंट की सर्वोच्च चोटी है। कनाडा की हाईएस्ट पीक जो है वो माउंट लोगन है।
इसके बाद अगर बात करेंगे तो अभी मैंने आपको एक माउंटेन रेंज दिखाई थी, रॉकी। रॉकी इनमें से कोई भी रॉकी पे नहीं है। रॉकी की सर्वोच्च चोटी यहाँ पड़ती है, उसका नाम है Mount Elbert. Mount Elbert Rocky की सर्वोच्च चोटी, हाइट लगभग 4399 मीटर। तो माउंटेन पीक्स में आपको रखनी है तीन याद। पहली है मैकिनले, माउंट लोगन, एल्बर्ट। मैं पूछूँ कॉन्टिनेंट की हाईएस्ट पीक कौन सी है तो माउंट मैकिनले है। कनाडा की हाईएस्ट पीक कौन सी है, माउंट लोगन है। और उसके बाद रॉकी रेंज की हाईएस्ट पीक कौन सी है तो माउंट एल्बर्ट है। एल्बर्ट। सवाल पूछता कि माउंट एल्बर्ट कहाँ पर है तो यूएसए में है, यानी कि माउंट एल्बर्ट जो है वो अमेरिका में है। इसके अलावा एक बात आप सभी ने गौर की होगी कि अमेरिका, NORTH AMERICA में जितने भी माउंटेन्स हैं वो आपको यहीं दिखाई दे रहे हैं इस वाले पार्ट में, यानी कि ये हुआ ईस्ट और ये हुआ वेस्ट, यानी कि ये वाला पार्ट वेस्ट हो गया। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि वेस्ट में ही आपको सारे माउंटेन्स जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं? देखिए बच्चों, होता क्या है कि अगर मैं वर्ल्ड की बात करूं तो पूरा विश्व जो है वो लगभग लगभग सात प्लेटों पर टिका हुआ है, यानी कि सेवन प्लेट्स। उन सात प्लेटों में से एक प्लेट है आपकी प्रशांत महासागरीय प्लेट, पैसिफिक प्लेट, जो यूँ आती है इस तरीके से, और दूसरी प्लेट है नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, उत्तरी अमेरिकन प्लेट भी इसकी तरफ आती है। तो जब दो प्लेट एक दूसरे की ओर आएँगी तो क्या होगा, वो टकराती हैं। तो अब होगा क्या कि देखिए ये प्लेट आपस में टकराती, टकरा के भयानक विनाश होता, लेकिन जो पैसिफिक से और आई प्लेट है वो ओशनिक प्लेट है, जो इधर से आई प्लेट है वो कॉन्टिनेंटल प्लेट है, अर्थात ये महासागरीय प्लेट है और ये जो है अमेरिकन प्लेट ये महाद्वीपीय प्लेट है। याद रखना, महासागरीय यानी कि कॉन्टिनेंटल प्लेट जो होती है वो, वो महाद्वीपीय प्लेट यानी कि जो ओशनिक प्लेट होती है वो कॉन्टिनेंटल प्लेट की तुलना में भारी होती है, यानी कि ये पैसिफिक प्लेट है, ये अमेरिकन प्लेट है, तो पैसिफिक प्लेट जो है ये भारी होगी क्योंकि ओशनिक प्लेट है, ये अमेरिकन प्लेट है, कॉन्टिनेंटल प्लेट है, ये हल्की होगी। तो जब एक दूसरे के पास आएँगी तो होता क्या है कि जो ओशनिक, मान लीजिए कि ये एक दूसरे की ओर यूँ आ रही थी, लेकिन चूँकि ओशनिक है ये कॉन्टिनेंटल है तो ओशनिक वाली भारी होगी, लेकिन जैसे एक दूसरे के पास आएँगी तो ओशनिक जो है वो कॉन्टिनेंटल के नीचे दब जाती है। ऐसे होता है कि जो ओशनिक होगी वो कॉन्टिनेंटल प्लेट के नीचे दब जाएगी। अब जैसे नीचे जाएगी तो नीचे क्या है, तापमान अधिक होता है क्योंकि पृथ्वी में गहराई पर जाने पर तापमान बढ़ता है, तो तापमान अधिक होता है तो प्लेट जो है वो मेल्ट हो जाती है, प्लेट मेल्ट होकर बन जाती है मैग्मा, और जब बना मैग्मा तो मैग्मा बाहर आने के लिए मारेगा जोर, जोर मारेगा, मैग्मा बाहर नहीं आ पाएगा। मैग्मा बाहर तभी आएगा जब उसको सॉफ्ट क्रस्ट मिलती है। सॉफ्ट क्रस्ट यानी कि कच्ची क्रस्ट मिलेगी। मान लीजिए मैग्मा ने जोर मारा, बाहर तो नहीं आ पाया, लेकिन धरती कांप गई, कांप गई, भूकंप आया। दुनिया के सर्वाधिक भूकंप इसी बेल्ट में आते हैं। फिर बाहर आने के लिए जोर मारा, मैग्मा बाहर नहीं आया परंतु भूकंप आया। ऐसा बार बार होगा, लेकिन एक दिन ये जो मैग्मा है ये बाहर आ जाएगा, जिसकी वजह से आता है वोल्केनो यानी कि ज्वालामुखी। तो ये जो बेल्ट है अमेरिकन बेल्ट, यहाँ पर सारा ऐसा ही हो रहा है। तो यहाँ पर इसलिए जो हैं आपको जितने भी पर्वत हैं माउंटेन्स, वो सारे आपको इधर मिलेंगे, चाहे वो पृथ्वी की आंतरिक हलचल से बने हों, चाहे वो ज्वालामुखी से बने हों। तो जो भी आपको माउंटेन वो यहीं मिलने हैं। ये अमेरिका का वेस्टर्न पार्ट है, इसलिए इसको बोलते हैं पश्चिमी कॉर्डिलेरा, यानी कि वेस्टर्न कॉर्डिलेरा भी इसी को ही कहते हैं। ये बात ध्यान रखिए, वेस्टर्न कॉर्डिलेरा भी इसी कहते हैं। तो आपने पढ़े mountain ranges and mountain peaks. ऐसा नहीं है कि पर्वत इधर ही मिलने हैं, एक पर्वत NORTH AMERICA में यहाँ पर भी ये बड़ा फेमस, इसका नाम है अपलेशियन माउंटेन यानी कि अपलेशियन पर्वत। अपलेशियन पर्वत अरावली की तरह दुनिया के सबसे पुराने पर्वतों में से एक है। चूंकि आप सभी जानते हैं दुनिया के जितने भी पुराने पर्वत हैं वहाँ पर खनिज संसाधन यानी कि मिनरल्स भारी मात्रा में पाया जाता है, इसलिए अपलेशियन माउंटेन जो है वो फेमस है खनिज के लिए यानी कि मिनरल्स के लिए। यहाँ की हाईएस्ट पीक है माउंट मिचेल्स। माउंट मिचेल्स जो पर्वत आज पुराने कटे फटे फॉर्म में हैं, इनको बोलते हैं रेजिडुअल माउंटेन्स तो या अवशिष्ट पर्वत। तो जो अरावली है वो अवशिष्ट का उदाहरण है, अपलेशियन जो है, जो है वो भी अपशिष्ट का उदाहरण है। लो-, अमेरिका का भारी मात्रा में कोयला और लोहा इस क्षेत्र से प्राप्त होता है। तो मतलब अधिकांश जो पर्वत हैं वो हमने इधर देखे वेस्टर्न पार्ट में, एक यहाँ पर भी देखा हमने अपलेशियन पर्वत। वेस्टर्न कॉर्डिलेरा क्या है आप समझ गए होंगे, रॉकी माउंटेन के बारे में समझ गए होंगे, अन्य रेंज सीरिया नवादा मैंने आपको समझा दिया, और साथ में मैंने आपको समझा दिया अपलेशियन माउंटेन और इसके पीछे की कहानी क्या है। तो ये फेमस रेंज थी। अब चलिए देखते हैं NORTH AMERICA की लेक्स कौन-कौन सी हैं। तो लेक्स की अगर हम बात करेंगे तो, अ, NORTH AMERICA continent में जो लेक्स हैं, अ, मैं आपको लगभग लगभग 11 लेक्स पढ़ाऊंगा जो फेमस लेक्स पूछी जाती हैं। तो पहले सबसे पहले कनाडा पहुंचेंगे, तो कनाडा में आपको 5 लेक्स हैं। वो 5 लेक्स कौन सी हैं, फिर सवाल कैसा बनता है मैं आपसे, अ, उस पर बात भी करूंगा। सबसे पहले ये लेक इसे बोलते हैं ग्रेट बियर, मैंने नाम साइड में दे रखे हैं। ये ग्रेट स्लेव है, इसके बाद अथाबास्का है, इसके बाद रेंडियर है, इसके बाद विनीपेग है। ये 5 झीलें हैं। फिर से Great Bear, Great Slave, Athabasca, Reindeer और विनीपेग। मैं ग्रेट सॉल्ट लेक नाम नहीं लिया, मैंने 5 नाम लिए हैं पहले वाले। देखिए ये पांचों जो लेक्स हैं, ये पांचों लेक्स ये कनाडा की इस वाले पार्ट में हैं, इसे बोलते हैं कैनेडियन शील्ड। कैनेडियन शील्ड यानी कि ये सारी लेक्स कैनेडियन शील्ड में पड़ती हैं, सारी लेक्स ग्लेशियर लेक हैं, यानी कि ग्लेशियर के पिघलने के बाद इन झीलों का निर्माण हुआ है। देखिए वनडे क्या, वनडे में सवाल कैसा बनता है कि बताइए ग्रेट स्लेव कहाँ पर है, अथाबास्का कहाँ पर है, रेंडियर कहाँ पर है। लेकिन यूपीएससी सवाल कैसा पूछता है कि ये पांच झीलें हैं कनाडा की, इनका सही क्रम लगाइए। तो जो सही क्रम लगना है वो क्रम लगना है उत्तर से दक्षिण, नॉर्थ टू साउथ। पहले ग्रेट बियर आएगा, स्लेव आएगा, अथाबास्का, रेंडियर, विनीपिग आएगा। उसके बाद ये पांच फेमस लेक हैं कैनेडियन शील्ड में और कनाडा में। अब थोड़ी सी बात और कर लें कि ये लेक्स क्यों फेमस हैं। सबसे पहले ग्रेट बियर, ये क्यों फेमस है? देखिए आप अपना मैप खोल के रखिए, जो मैं बोल रहा हूँ उनको मैप में देखते भी जाइए। जो ग्रेट बियर लेक है यहाँ से होकर जाता है आर्कटिक वृत्त यानी कि आर्कटिक सर्कल। आपको पता होना चाहिए कि फेमस अक्षांश जो हैं लैटिट्यूड्स, एक तो इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा है, फिर कैंसर यानी कि कर्क रेखा है, कैप्रिकॉन यानी कि मकर रेखा है, ऊपर आर्कटिक सर्कल है, नीचे अंटार्कटिका सर्कल है। तो आर्कटिक सर्कल किस लेक से होकर जाता है? तो ग्रेट बियर लेक से आर्कटिक सर्कल होके जाता है। उसके बाद दूसरी है ग्रेट स्लेव, यहाँ से फेमस नदी निकलती है मकेंजी। मैं मकेंजी क्यों पढ़ा रहा हूँ? क्योंकि NORTH AMERICA CONTINENT में मकेंजी एक ऐसी नदी है जो साउथ से नॉर्थ की ओर बहती है। जब मैं नदियाँ पढ़ाऊंगा तब आपको बत-, और बताऊंगा इसके बारे में। तो नॉर्थ से साउथ बहने के लिए फेमस है। तो मकेंजी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो ग्रेट स्लेव से होता है। इसके बाद जो तीसरी, जो लेक है वो है आपकी अथाबास्का। तो जो अथाबास्का है, अथाबास्का के किनारे एक सिटी है यूरेनियम सिटी। यूरेनियम आपको पता होना चाहिए कनाडा यूरेनियम के लिए फेमस है और यूरेनियम सिटी जो है वो अथाबास्का लेक के किनारे है। यूरेनियम न्यूक्लियर में प्रयोग होता है। उसके बाद रेंडियर है, रेंडियर से एक नदी निकलती है चर्चिल। ध्यान रखिए बड़ी फेमस नदी चर्चिल। चर्चिल नदी रेंडियर झील से निकलती है। उसके बाद है विनीपेग। विनीपेग झील के किनारे एक शहर भी है विनीपेग। विनीपेग सिटी दुनिया की सबसे बड़ी गेहूं मंडी, a largest wheat market of the world is Winnipeg. दुनिया की सबसे बड़ी गेहूं मंडी विनीपेग है। उसके बाद अगली जो झील है वो आपको ये रॉकी माउंटेन दिखाया था मैंने। रॉकी माउंटेन में इस वाले पार्ट में आपको यहाँ दिख रही होगी एक लेक है, इसका नाम है Great Salt Lake. Great Salt Lake, Lake America. ध्यान रखना, ग्रेट सॉल्ट लेक दुनिया की तीसरी सबसे खारी झील है, a third most salted lake of the world. मैंने सबसे बड़ी नहीं बोला, सर्व, सर्वाधिक खारी यानी कि उसके पानी में सर्वाधिक खारापन है। इससे बड़ी जो दो लेक हैं सर, सर्वाधिक खारी, सबसे ज़्यादा खारी कौन है? Von lake. वॉन लेक कहाँ पर है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। वॉन झील के बाद डेड सी सर्वाधिक खारी झील है।
डेड सी कहाँ, डेड सी कहाँ पर है, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तीसरी है ग्रेट सॉल्ट लेक अमेरिका, दुनिया की तीसरी सर्वाधिक खारी झील है ग्रेट सॉल्ट लेक। सवाल बहुत बार बना है। एक बात और ध्यान रखना, आजकल सवाल एक और बन रहा है कि ग्रेट सॉल्ट लेक किस प्रकार की लेक है, तो ध्यान रखिए जो ग्रेट सॉल्ट लेक है ये है पलाया झील, यानी कि पलाया लेक। अब पलाया झील क्या होता है, देखिए जो झील जो हवाओं के निक्षेपण से बनती है, यानी कि विंड के सेडिमेंट के डिपॉजिट से बनती है, यानी कि हवा अपने संग जो अवसाद उठा उड़ाकर लेके आई, उन अवसाद के इकट्ठा होने से जो लेक बनती है उसे बोलते हैं पलाया लेक। तो Great Salt Lake is the best example of the playa lake. तो हमारी लेक हो गई छह। इसके बाद पाँच लेक और पढ़नी है जो ऊपर कनाडा नीचे यूएसए दोनों के बॉर्डर पे आपको दिखाई दे रही होंगी ये झीलें। ये झीलें बड़ी खास हैं, पूरी दुनिया में इन झीलों को ग्रेट लेक्स भी कहते हैं। बहुत बहुत बार सवाल बना है, तो इसलिए थोड़ा सा मैप को बदल के मैं आपको अगले मैप में इसको पढ़ाता हूँ। प्रॉपर मैप है इनका। तो जो बॉर्डर पर आपको मैप मिला है, ये लेक्स मिली हैं, ये पाँच झीलें हैं। इन पाँच झीलों से सवाल बहुत बनते हैं। सवाल क्या-क्या बनेंगे मैं उस पर डिस्कस करूंगा, लेकिन पहले पाँच झीलों पर स्टडी कर लें। पहली झील है सुपीरियर, दूसरी है मिशिगन, तीसरी है ह्यूरॉन, चौथी है एरी और पांचवी है Ontario. Superior, Michigan, Huron, Erie और ओंटारियो, ये पाँच लेक्स हैं। इन पांचों झीलों को मिला के बोलते हैं ग्रेट लेक्स। सवाल बहुत बार बना है कि ग्रेट लेक्स में कितनी झीलें हैं, पांच, कौन-कौन सी हैं? Superior, Michigan, Huron, Erie, Ontario. अगला सवाल, इनका ऑर्डर लगाइए वेस्ट टू ईस्ट, पश्चिम से पूर्व। तो पश्चिम से पूर्व ऑर्डर लगाएंगे तो पहले सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरॉन, एरी और ओंटारियो, इस तरीके से जो है इसका ऑर्डर आना है। तो सवाल किसी भी तरीके से पूछ सकता है। सवाल यही पूछ सकता है कि ग्रेट लेक्स किन दो देशों के बॉर्डर पर है, तो ऊपर कनाडा हो गया, नीचे अमेरिका हो गया, तो कनाडा और अमेरिका के बॉर्डर पर है ग्रेट लेक्स। इस बात को ध्यान रखिए। अगला सवाल, ग्रेट लेक्स में सबसे बड़ी कौन सी है? सुपीरियर। सबसे छोटी कौन सी है? ओंटारियो। ये भी ध्यान रखिए आप। ग्रेट लेक्स यूएसए कनाडा के बॉर्डर पर है, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में है। सबसे बड़ी लेक जो है वो सुपीरियर है, सबसे छोटी लेक जो है यहाँ पर वो है आपकी ओंटारियो लेक। ये जो ग्रेट लेक्स है ना, ये इनकी जो सबसे खास बात है वो ये है कि ये सारी लेक्स आपस में कनेक्ट हैं, सारी। अच्छा, उससे पहले एक सवाल और बनता है कि ग्रेट लेक्स में कितनी झीलें हैं? पांच झीलें। इनमें से कौन सी ऐसी झील है जो पूर्णतः यूएसए में है? बाकी चार यूएसए कनाडा के बॉर्डर पर हैं, लेकिन एक झील ऐसी जो पूर्णतः यूएसए में है वो है आपकी मिशिगन लेक। ध्यान रखिए, मिशिगन पूर्णतः जो है वो यूएसए में है। इसके बाद ये झीलें आपस में कनेक्ट हैं क्योंकि झीलें फ्रेश वाटर हैं। फ्रेश वाटर तब होता है जब आपका पानी निकलने का कोई ना कोई साधन होता है। तो इन झीलों का पानी कैसे निकलता है, ये झील आपस में कैसे कनेक्ट हैं, देखिए ये सुपीरियर है, ये ह्यूरॉन है।
सुपीरियर से ह्यूरॉन एक नहर आती है, इसका नाम है सू नहर, सू कैनाल। तो सवाल मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट, सू नहर किसको किससे जोड़ती है? तो सू नहर सुपीरियर को ह्यूरॉन से जोड़ती है। उसके बाद आप ह्यूरॉन पहुंचे, ह्यूरॉन से अगर आपको एरी जाना है, ह्यूरॉन से आपको एरी जाना है तो ये नहर है, इसका नाम है एरी नहर। तो सू नहर जो है वो सुपीरियर ह्यूरॉन को जोड़ती है, एरी नहर ह्यूरॉन और एरी को जोड़ती है। इसके बाद एरी को, एरी झील को जो ओंटारियो से जोड़ेगी, यहाँ पर एक नहर है, उसका नाम है वेलेंड नहर। तो वेलेंड नहर याद रखेंगे। तो तीन नहर आ गई, सू नहर, एरी नहर और वेलेंड नहर। नहर बहुत पूछा गया है इन पे सवाल। जो एरी और ओंटारियो झील है, इनके बीच में यहाँ पर एक फॉल भी है जिसका नाम है नियाग्रा फॉल, यानी कि नियाग्रा जलप्रपात। नियाग्रा फॉल दुनिया का सबसे बड़ा झरना है, world largest waterfall is Niagara Fall, जो एर, एरी और ओंटारियो झील के बीच में है। बहुत सवाल बनाए किन दो झीलों के बीच में है, तो आप बोलेंगे एरी और ओंटारियो झील के बीच में है। किस देश में है, तो उसकी जो लोकेशन है नियाग्रा की वो कनाडा में है। ध्यान रखिए कनाडा में। ये झीलें दोनों के बॉर्डर पर हैं, लेकिन नियाग्रा फॉल जो मिलेगा आपको वो मिलेगा कनाडा में, दुनिया का सबसे बड़ा फॉल। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि दुनिया का सबसे ऊंचा फॉल कौन सा है, दुनिया का सबसे ऊंचा झरना कौन सा है। ये लेक्स सारी आपस में कनेक्ट हैं। और फिर इसके बाद ये जो ओंटारियो है ना, ओंटारियो, यहाँ से एक रास्ता आगे जाता है, ये ये जो रास्ता है, यहाँ से एक नदी है, इसका नाम है Saint Lawrence river, Saint Lawrence नदी। एक नदी यहाँ से निकल गई तो इसका नाम है हडसन नदी। आप इससे आगे जाएंगे तो आप पहुंच जाएंगे अटलांटिक महासागर, अटलांटिक ओशियन। तो भाई क्यों ना दिमाग चलाया जाए, क्यों ना इन नहरों को कनेक्ट करके यहाँ से जहाज़ क्यों ना चलाए जाएं। जी हाँ, अमेरिका कनाडा अपने जहाज़ चलाता है, कार्गो जहाज़, इसलिए ये एरिया बहुत बहुत डेवलप है। अमेरिका की और कनाडा की बड़ी बड़ी जितने भी उद्योग इंडस्ट्रियाँ हैं वो सारी इन ग्रेट लेक्स के किनारे पर आपको मिलेंगी। जैसे जो पूछता है आपसे, <coughs> सबसे पहले एक पूछेगा डुलुथ, डुलुथ यहाँ पर है सुपीरियर के किनारे। डुलुथ जो है वो लौह इस्पात आयरन ओर के लिए फेमस है। इसके बाद मिशिगन के किनारे यहाँ पर मिलवाकी शहर है, यहाँ पे शिकागो शहर है और यहाँ पर गैरी शहर है। तो मिलवाकी, शिकागो और गैरी याद रखना। गैरी शहर जो है यहाँ पर वो लौह इस्पात आयरन ओर के लिए फेमस है। शिकागो जो यहाँ पर, शिकागो शहर मिशिगन के किनारे, शिकागो दुनिया की सबसे बड़ी मांस मंडी है, world largest meat market is Chicago, और दुनिया का सबसे बड़ा जंक्शन भी शिकागो को ही कहते हैं।
इसके बाद जो ह्यूरॉन झील है, इसके किनारे आपको यहाँ पर कनाडा में एक शहर मिलेगा, इसका नाम है सडबरी, सडबरी सिटी, सडबरी शहर। सडबरी शहर कनाडा निकिल और तांबा के लिए फेमस है। तांबा मतलब कि कॉपर, यानी कि निकिल और कॉपर के लिए फेमस है सडबरी। किसके किनारे है? तो ह्यूरॉन झील के किनारे है। इसके बाद जो एरी झील है, लेक एरी, इसके किनारे आपको एक शहर मिलेगा डेट्रॉइट। डेट्रॉइट अमेरिका दुनिया का सबसे बड़ा ऑटोमोबाइल शहर है। World largest automobile city is a Detroit. General Motor जैसी महंगी महंगी कारें सारी यहाँ पर आपको ही मिलेंगी। इसके अलावा एक शहर और भी है बुफेलो, बुफेलो भी आपको यहीं मिलेगा एरी के किनारे। उसके बाद अगर हम आगे बात करेंगे तो ओंटारियो, ओंटारियो के किनारे एक शहर मिलता है टोरंटो, फेमस शहर है बहुत टोरंटो कनाडा का। इसके बाद आगे नदी निकली सेंट लॉरेंस, सेंट लॉरेंस के किनारे एक शहर मिलेगा मॉन्ट्रियल, बहुत बहुत फेमस है मॉन्ट्रियल। जो मॉन्ट्रियल शहर है वो दुनिया में सबसे बड़ा कागज उद्योग वाला शहर है, यानी कि दुनिया में सर्वाधिक कागज उद्योग का कारखाना सबसे बड़ा जो है वो मॉन्ट्रियल में आपको मिलेगा, क्योंकि कनाडा फेमस है जंगलों के लिए और कागज उद्योग, पेपर इंडस्ट्री, खासकर न्यूज़पेपर इंडस्ट्री के लिए फेमस है Montreal at the bank of Saint Lawrence river. तो एक ग्रेट लेक्स आपस में कनेक्ट हैं, ग्रेट लेक्स बहुत महत्वपूर्ण हैं। मिशिगन पूर्णतः यूएसए में है, बाकी बॉर्डर पर हैं। सू नहर, एरी नहर, वेलेंट नहर इनको आपस में जोड़ती हैं। ग्रेट लेक्स में सबसे बड़ी सुपीरियर है और सबसे छोटी है ओंटारियो। प्रॉपर नोट्स बनाइए मैं जो बोल रहा हूँ उसके, और प्रॉपर आप भी ऐसे ही डायग्राम को बनाइए। इसके बाद बात करते हैं डेजर्ट्स यानी कि मरुस्थल पे। तो अगर मरुस्थल पे बात करें तो अमेरिका, NORTH AMERICA CONTINENT में फेमस मरुस्थल है। पहला है ग्रेट बेसिन, उसके बाद मोजवे, उसके बाद सोनोरन डेजर्ट, सोनोरन बहुत पूछा गया है, और उसके बाद चिहुआहुआ डेजर्ट। देखिए बच्चों, जितने भी डेजर्ट हैं वो वेस्ट में मिल रहे हैं, तो इसके पीछे भी कारण है, हवाएं इसके पीछे कारण होती हैं। तो ये मैं जब क्लाइमेटोलॉजी पढ़ाऊंगा तब बात करूंगा। फिलहाल फेमस डेजर्ट हैं, इनको नोट कर लीजिए, ये बहुत पूछे जाते हैं फेमस मरुस्थल कौन-कौन से हैं। और इनमें सोनोरन बहुत पूछा गया है, सोनोरन डेजर्ट अमेरिका और मैक्सिको में पड़ता है, ये बहुत पूछा गया है। इसके बाद जो चिहुआहुआ डेजर्ट है, ये वाला चिहुआहुआ, चिहुआहुआ डेजर्ट एक जगह पड़ती है मैक्सिको में, उसका नाम है चिहुआहुआ। उसी चिहुआहुआ के नाम पर इसका नाम पड़ा है चिहुआहुआ डेजर्ट। चिहुआहुआ मरुस्थल विश्व में चांदी के लिए प्रसिद्ध है। चांदी बोले तो सिल्वर, तो चिहुआहुआ डेजर्ट सिल्वर के लिए फेमस है। जितने भी खनिज मिनरल्स होंगे वो आपको या तो डेजर्ट्स में मिलते हैं या पुराने पुराने पर्वतों में आपको मिलते हैं।
तो आज हमने पढ़ा कि NORTH AMERICA में फेमस माउंटेन रेंज, लेक्स और डेजर्ट्स। अगली वीडियो लेके आऊँगा NORTH AMERICA में फेमस रिवर्स पर। मैंने जो जो बोला है उसके कमेंट अगर मुझे नहीं मिले तो फिर मैं शायद वीडियो लेट लेके आऊँगा, क्योंकि तुम्हारी भी जिम्मेदारी कुछ बनती है, है ना। सारी जिम्मेदारी हमारी थोड़ी ना, आप लोग की जिम्मेदारी भी बनती है। तो स्वस्थ रहिए, अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.